पाकिस्तान के दसदस चहरे पाकिस्तान के उचायुत की तरफ से कहा गया है कि भारत ने 57 बार सीजफार का उलंगन किया है लेकिन सवाल ये बनता है कि जिस तरीके से सचिव इस तरीय बाचीत रद भारत की तरफ से कही गई है उसके बाद पाकिस्तान आखिर भारत को आख क्यों दिखा रहा है क्या कुछ पाकिस्तान की तरफ से चल रहा है इसी मसले पर हम चर्चा करेंगे लेकिन सबसे पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते है पाकिस्तान हर बार जूट बोलता है इस समय पाकिस्तान में घरेलू हालात पेहत खराब चल रहे हैं इम्रान खान ने नवाज शरीफ के खलाब जोरदार आंदूलन छेड़ रखा है ऐसे में घरेलू मोर्चे से निपटने के लिए नवाज शरीफ कश्मेर मुद्दे का इस्तमाल कर रही है इसके लिए उन्होंने मोदी की अमन पसंद पहल को भी दाव पर लगा दिया है हर बार पाकस्तान का चेहरा बदल जाता है आखर पाकस्तान के कितने चेहरे हैं पाकस्तान का पहला चेहरा नवाज की शरीफ दित्ती सरकार पाकस्तान का दूसरा चेहरा नफरस से भरी फोज पाकस्तान का तीसरा चेहरा साजिशो वाली संसा आईयसाई पाकस्तान का चौथा चहरा दिखावे का अच्छा पडोसी पाकस्तान का पाँच्वा चहरा अलगावाद को भड़काने वाले पाकस्तान का छटा चहरा आतंकवादियों को पनाह देने वाला पाकस्तान का साथवा चहरा दोस्ती का जूटा दम भरने वाला तो ये वो तमाम चेहरे हैं पाकिस्तान के जो बार बार सामने आते रहते हैं लेकिन पाकिस्तान की तरफ से हर बार यही दावा किया जाता है कि वो भारत से संबंद सुधारना चाहता है वो कौन से रणनीती है पाकिस्तान की जिसे इस तरीके से पाकिस्तान लेकर आगे बढ़ना चाहता है क्या आतंकवाद और लगताद सीजफार के उलंगन के बीच भारत और पाकिस्तान के बीच में शांती वारता हो सकती है और जिस तरीके से 57 बार भारत पर सीजवार उलंगन का आरोप लगाया गया है उसके बाद क्या हालात सुधरेंगे इसी मसले पर चर्चा करेंगे, मेरे साथ कुछ खास महमान मौझूद है उनका परीचे आपसे करा देते हैं मेरे साथ दिनेश सिंग है बीजेपी की तरफ से साथी साथ मेरे साथ संजय परदेशी जुड़ रहे हैं जोनों भारत कैसे बदले इस विश्चे पर काफी काम किया है वो मेरे साथ हैं और साथी साथ सुरेश चौहन के जी सुदर्शन न्यूज प्रधान संपाधक मेरे साथ जुड़ेंगे कुशी देर के बाद और बीडी मिश्रा साथ ने डिफेंस एक्सपर्ट के तौर पर मेरे साथ जुड़ रहे हैं बीडी मिश्रा साथ ये तमाम चेहरे हम पाकिस्तान के सामने रख रहे हैं इन तमाम चीजों के बीच अब statement आती है उचायुक्त की अब्दुलबासित सहाब की जो कहते हैं कि 57 बार भारत की तरफ से भी ceasefire का उलंगन किया गया है क्या कहना चाता है आखिर पाकिस्तान की इस मुहिम को accept कर ले भारत या दबाव में आ जाए हम लोग क्या ये उस मुहिम का हिस्सा है आखिर चल क्या रहा है आप पाकिस्तान के स्टेटमेंट को इतनी अहमियत क्यों देते हैं जब हेमराज का सिर काटा गया था तो वहां की कम से कम जो एक्स्टरनल अफेर्स मिनिस्टर थी उन्होंने कहा कि ऐसा कोई वारदात ही नहीं हुआ उन्होंने यह भी कहा कि हमारे किसी सैनिक ने सीज फायर करना वालेशन किया ना आपकी सीमा में आया तो पाकिस्तान तो हमेशा जूटी जूट बोलता है और पाकिस्तान को जूट बोलना इसलिए सूट करता है क्योंकि वहां के जितने राजनाइक हैं उनको परमेशल लेनी पड़ती है वहां के आर्मी से I.S.I. से कि उन्होंने क्या करना है मैं आपको एक चीज और बताना चाहता हूँ जब वहां से नवाश शरीफ आ रहे थे श्री नरेंद्र मोदी जी के शपत समारोह में सिरकत करने के लिए तो वहां से जब उन्होंने परमीशन मांगी आर्मी से तो आर्मी ने कहा कि अच्छा सोच बिचार के साथ कहा कि आप जा सकते हो लेकिन वहां न तो कोई मीटिंग करोगे न कोई स्टेटमेंट दोगे और न तो कोई बातचीत करोगे किसी भी मामले पर है नवार शरीफ आए उन्होंने थोड़ी पहल ये की कि उन्होंने एक मीटिंग कर ली और बातचीत हुई वहां पर जाने पर पाकिस्तान के आर्मी ने समझा कि ये तो हमारा अस्थित्ट ही खतम कर देंगे तो पाकिस्तान के आर्मी ने वहाँ पर ये इमरान खान को और बागी लोगों को उन्होंने खड़ा किया और उनको कहा कि जो दो साल पुराना मुद्दा है कि वहां के एलेक्षन को बीते हुए कितने दिन हुए कहा कि इसमें रिगिंग हुई थी और कादरी को कहा कि तुम भी इमरान के साथ शामिल हो जाओ और इस मामले को उठाओ तो आप इसे समझ सकते हैं कि वहां की जो इलेक्टेट गॉर्मेंट है उसका कोई वजूत नहीं है और वहां पर जो शॉर्ट्स कॉल किये जाते हैं और वो सब आर्मी के वज़े से हैं आपको मैं बता दूँ कि वहां पर कोई भी मामला उठे पाकिस्तान में चाहे वो और पहले वहां की हुकूमत को वहां के आर्मी से परमिशन लेनी पड़ती है कि मैं क्या करूँ जब वो बताते हैं तो उसी मताबिक काम होता है तो यह सब बातों पर आप उनके स्टेट्मन्ट पर क्यों विश्रास करते हैं अगर हम यह करते रहेंगे तो जैसे 67 से हम लोग तुमाम प्राबलम को जेल रहें वैसे हमेशा जेलते जाएंगे इसमें सिल्वर लाइन ही है कि नरेंद्र मोदी जी ने उनकी बात पर विश्वास नहीं किया ठीक दिने सिंग जी अब जो एक लाइन खीचने की कोशिश की जा रही है जो आज तक भारतिया सरकारों ने नही खीचे जा सकी नरेंद्र मोदी उसे खीचने वाले हैं निश्चित तोर पे सठे सैठम समाचरित जब तक आप उनकी भासा में जिस तरह की भासा वो समझते हैं जब तक आप उनसे उस भासा में बात नहीं करेंगे मुझे लगता है कि वह भासा को समझ अगर मान लिजी ये क वह बात को समझना चाहता है मुझे लगता है कि पाकिस्तान से उसी भासा में बात करना चाहिए persönlich और इसके पूर्व जो सरकार थी उस भासा में बात करने के कि लिए मुझे लगता है औो पने को सच्छम नहीं पाई थी बीच में एक दवर आया था जब पंडित अटल बहार पारिवाज पेजी इस देश के प्रधान मंत्री थे उन्होंने उस भासाम उनको सिखाने की कोशिस की थी और जब जब उन्होंने पाकिस्तान का इतिहास है जब भी उन्होंने भारत के ऊपर आँख उठाने की कोशिस की उसका जो है मुतोर जवाद अभी मिस्रा जी बहुत अ लेना के द्वारा इससे काम किये जाते हैं निश्चित तोर पर आज जिसकी चर्चा भी मिस्रा जी ने की कि यहां के उच्चायुक्त ने जो काम किया कि भारत सरकार के मना करने के बाद भी उन्होंने अलगाव आदियों से बात की एक बार नहीं दो बार बात कि और उसके लगता है कि अब समय आ गया है और पाकिस्तान का रूसी भासा में उनको जवाब दिया जाना भी चाहिए जी संजजजी आपको क्या लगता है कि यहां पर जो स्टेट्मेंट आया है अगर हाली के घटना करम को देखा जाए जिस तरी के सलगावादियों की मुलाकात होती है जो चाहिए के साथ और उसके बाद भारत का ये खड़ा रुक कि 25 अगस्त की जो सचेविस्तरिय बातचीत है उसे खत्म कर दिया जाता है और उल्टा स्टेट्मेंट पाकिस्तान की तरफ से आता है कि भारत चांतिवारता नहीं चाहता है इस कदम को आगे बढ़ाना गसलिया है अगर सचेविस्तरिय बातचीत के उपर भी बात की जाए तो हम लोग थोड़ा इध्यास देख लेते हैं 1948 से राजा हरिश्टंडर के बाद पाकिस्तान हमारा है हमारा था हमारा रहेगा तो हम यह काशुर हमारा है तो पाकिस्तान जो भी मौलता है उसको हम इतन líder क्यों दे रहे हैं पाकिस्तान खुद की नाकामी हम पे हमेशा थोपता है और वो हमसे जलता है हमारी तरक्की उसको सहन नहीं होती है आज हम देख रहे हैं कि मोदीजी आने के बाद पूरे देश में एक विश्वास का माहुल चला है जो पाकिस्तान में दूर दूर तक नजर भी नहीं आता है तो जाहिर है उनकी पैरोतली जमिन खिसकी है और इसी वज़ा से वो बार-बार काश्मीर का मुद्दा उठा रहा है हमको सिर्फ एक ही करना है कि जब वो जब वो मुद्दा उठाए हमको उसको you can ignore it उसको दूरलक्ष करे और इतनी इतनी मैं बचाहूंगा इतनी खतरनाक तरीके से इसको दूरलक्षित करे और जवाब दिया जा कर सकते है तो फी वो एक्शन ले जो पिछले 60-60 साल में हमने सिधी-सिधी नहीं ली है बिल्कुल एक्शन लेने कि यहां पर बात है कहीं ना कहीं बिडिविश्ण साब मैं आप अपनी पूरी बात करेगा और सातीसा सवाल ये भी है कि जब हम जानते हैं कि भारत पाकिन सरकार के पाकिस्तान सेना के बीच में किस तरीकाय चाहिए तो जाहिर है важно कि ह्या है् Maharच सरकार के की हालात यो बहतर नहीं हो सकते इंस्ट्रुमेंट अब सक्सेक्शन साइन किया था उन्नीशाव साइन तालिस में लेकिन 14 अगस्त को पाकिस्तान जब इंडिपेंडेंट हुआ हम 15 अगस्त को यह 14 अगस्त को हुए थे उसी दिन उन लोगों ने उनकी सेना ने कबालियों ने अटेक कर दिया 28 अक्टूबर 1947 को हमारी सेनाएं गई और हमारी सेनाओं ने उनको पीछे ठकेलते हुए उनको उरी तक ले गई और जब उरी वो पहुँच गए तो वहां से जो पाकिस्तान अकुपाइट कैश्मीर है वो एरिया बिल्कुल नीचे दिखाई पड़ता था मुझफराबाद ब वाइसराय थे और अंग्रेज हमारी सेना का अध्यक्स था वहां भी अंग्रेज उनकी सेना का अध्यक्स था लेकिन वहाँ वाइसराय जिन्ना थे और उस बख़त पहली जनवरी 1948 में जवाहलाल नहरू जी ने इनिलेटरल सीज़ फायर किया और वह मामला लेके उनाटेट नेशन्स में चले गए एक जनवरी 1948 में और उसको इंटरनेशनलाइज कर दिया उसी प्रकार से जितनी हमारे सरकारें आई उसमें गुजराल साफ वह प्राइम निस्टर हुए उन्होंने ये कहा कि वी शुट मीट पाकिस्तान मोर दैन हाफ वे तो उसको गुजराल डाक्ट से आती रही तो अभी नहीं पता लगा क्योंकि उन्होंने पूरी इंटेलिजेंस एजेंसी को बंद कर दिया कि भाई भी शुट मीट पाकिस्तान मोर दैना आफ वे और अभी जब यहां के उनके हाई कमिशनर ने सेपरेटिस लीजर्स को बुलाया तो सबसे ज्यादा पीड इस बात इनकी जो डाइलार इनका जो मीचिंग होने वाला था उसके कैंसलेशन की सब ज्यादा पीडा किसको होई इन्हीं हुरियत रीडर्स को इन्हीं को यहीं कह रहे थे यह तो बड़ी नादानी है और इसको क्यों कर रहे हो बातचीत करते रहो अरे एक आयक तुमको कहा से तकलीफ शुरू हो गई इस तकलीफ के पीछे क्या है क्योंकि अब इनकी जो अहमियत है वो खतम हो जाएगी बिल्कुल और इसी लिए इस तरीके से उर्यत नेता जो है अब सामने आ रहे हैं अपनी अहमियत को एक बार फिर से बचाने के लिए दिखाने के लिए लेकिन क एक संकट के मुहाने पर पाकस्तान इम्रान के अल्टिमेटम पर नवास की चुप्पी क्यों अब इम्रान खान और कादरी क्या करेंगे पाकस्तान में सियासी बवाल अपने चरम पर है पाकस्तान के प्रधान मंतरी नवास शरीफ को हटाने की मांग कर रहे पाकस्तान तहरीक इंसाफ पार्टि के बुख्या इम्रान खान और धार्मिक नेता तहिरूल कादरी अपने अजारों समर्थकों के साथ भारी सुरक्षा बंदवस्त वाले रेड़ जून में घुस गए हैं वहीं ये सब ही अब संसत भवन की तरफ मार्च कर रहे हैं इसी सब के सरकार प्रदैशन कारियों अजुरक्षा बलों की बीच जड़ पे भी हुई रेड़ जून ये पाकस्तान में एक प्रमुख जगह है आपको बता दें इसी रेड़ जून में पाकस्तान की संसत प्रदान मंतरी और राष्टपती का आवास है तो इसके अलावा सुप्रेम कोर्ट और अन्य देशों के दूता आवास भी यहीं है तो वहीं इम्रान खान फाकस्तान के प्रदान मंतरी नवाश शरीफ से इस्तीफा देने को कहा उन्हों ने कहा कि अगर नवाश शरीफ इस्तीफा नहीं देते हैं तो हम प्रदान मंतरी आवास में प्रवेश कर जाएंगे। उदर खान ने रेड जोन की तरफ मार्च शुरू करने से पहले अपने समर्थकों को सम्मोधित करते हुए कहा मुझसे बादा कीजिए अगर मेरे साथ कुछ गलत होता है तो आप नवाज शरीफ से बदला लेंगे वहीं रेड जोन में घुसने से पहले इमरान ने ये भी कहा कि मैं आ रहा हूँ आपको जवाबते बनाने के लिए ऐसे में सुरक्षा के मद्दे नसर प्रधान मंतुई नवाज शरीफ के घर के पार सीना की तैनाती कर दी गई है रेड जोन के सुरक्षा के लिए भारी संख्या में सुरक्षा बलो के तैनाती से बेपरवाह पाकस्तान तहरीक इंसाफ और पाकस्तान आवामी तहरीक समर्थक संसर भवन के पास पहुँच गया वहीं प्रधाश्वंकारियों पर पुलिस ने लाठी चार्ज किया तो अधर रेड जोन में प्रधाश्वंकारी के प्रवेश करने पर पुलिस के साथ जड़ब भी देखने को मिली शुरुबात में मामूली प्रतिरोत की बाद पुलिस में सक्ती नहीं बरती और हिंसा टालने के नेती पर ढुल्मुल रवया अपनाया सरकार ने सुरक्षा भलो को हटाने का फैसला लिया तो बहें उच्छ सुरक्षा वाले रेड जोन में प्रधाश्वंकारी कॉंस्टिउशन एवन्यू तक पहुंच गए जब विरोध प्रधाश्वंकारी कोई खतरनाक शकल ना ले इसके लिए सरकार की तरफ से सक्त आदेश है कि प्रधाश्वंकारी के साथ किसी तरह की कोई सक्ती ना की जाए प्रदेशन्य कारियों के पियम आवास तक पहुचने के बाद, पियम नवाश शरीफ की पीटी मर्यम शरीफ ने अपने टुट में लिखा कि प्रधान मंतरी ने मुझे से कहा कि उन्होंने पॉलिस को आदेश किये हैं कि प्रदेशन कारियों के खलाब किसी भी तरीके का बल इस्तिमाल ना करें क्योंकि आगे के कतारों में महिलाएं और बच्चे हैं तो वहीं इसी मामले में इंटर सर्विसेस पब्लिक रिलेशन्स के प्रवक्ता असीम भाज़वा ने ट्विट किया कि रेड जोन में इमारते देश की प्रतीक हैं और सेना उनकी रक्षा कर रही है इसलिए इन राष्ट के प्रतीकों की पवित्रता का सम्मान किया जाना चाहिए उन्होंने साथ में कहा कि स्थिदी को देखते हुए सभी पक्षों को व्याफक देश हित और चरहित में सार्थत बाच्चित के जरिए परत्मान गतिरोध दूर करने के लिए धैर्य समझदारी और दूर दश्वित का परिशए देनी की जरूरत है तो वहीं पाकस्तान की डॉन न्यूस की खबर के मताबिक पाकस्तान की सेना ने ग्रहम अंत्रालेक का नियंत्रर कक्ष का प्रभार अपने जिम में ले लिया है खान और कादरी के समर्थकों ने पहले अलग अलग आगे बरना शुरू किया थ चरीफ के इस तीवे की मांग करते हुए वहां टेरा टालने का एलान करेंगे सुचनाय में प्रसारन मंत्री परवेज राशुद ने जियो टीवी को बताया कि प्रदेशन कारियों ने उस लिखित प्रतिबधता का उल्लंगन किया है जिसमें उन्होंने का था कि वेरेट सून में प्रवेश नहीं करेंगे राशुद ने कहा महिलाएं और बच्चे उनके साथ हैं इसलिए सरकार ने अधिक्तम संयम बरतने का फैसला किया है बैचाते हैं इन लोगों की जान जाए लेकिन हम उनके उकसाने के बापचूद ऐसा कोई मौका नहीं देंगे तो उधर राजधानी के पॉली क्लेनिकल हॉस्पिटल और पाकस्तान इंस्टिटूट अफ मेडिकल साइंसेज पी आई एमेस में अलेट उचारी कर दिया गया है दोनों ही प्रमुक सरकारी अस्पताल हैं दोनों संस्थानों में अतरिक्त दवाओ, आपात ऑपरेशनों और अतरिक्त बिस्तुरों की विवस्था भी की गई है सरकार विरोधी प्रदेशन कारियों के पास वायर कटर तार काटने वाले आज़ार और कंटेनरों को हटाने के लिए क्रेन है तो वहीं डॉन न्यूस के सूत्रों के हवाले से खबर है कि ब्रधान मंद्री शरीफ ने कहा है कि वह किसी भी हालत में इस्तीफा नहीं देंगे शरीफ सत्तारूड P.M.L.N. पार्टी के वरिष्ट निताओं के साथ रेड सोन में अपने अधिकारिक आवास में मौचूद है वहर गतिविदी पर खुद नजर रखे हुए है सुदेशन नियूस के लिए गणेश पाठक की रिपोर्ट पाकिस्तान के अंदर है अगर उन हालात उपर नजर डाली जाए या इससे पहरे जिस तरीके से बीडे मिशा साब ने भी कहा आपने भी उनकी बात के लिए हामी भरी जिसमें कहा गया कि पाकिस्तान की जो सरकार है और पाकिस्तानी सेना है उनके बीच में जो हालात है वो सही नहीं है जो सामन जिस है वो बिल्गुल खत्म है पाकिस्तानी सेना नहीं चाहती है कि भारत के साथ जो संबंद है वो बहतर बने तो इन सब के बीच भारत का अगला कदम क्या होगा क्य और आज के परपेच में आप किसी बात के लिए मुझे लगता है कि अभी उस समय नहीं है लेकिन एक चीज जरूर है कि आज इस तरह के इस्थिती आज पाकिस्तान की बनी है हमेशा से वहां की सेना है चाहती है कि जो भी सरकार हो वो सेना के दबाव में काम करें आज अगर इम मुझे तो अभी सरीब नवासरीय आज आयुं नामके सरीबह यह लेकिन सरीबह नहीं लेकिन फिर भी उननकी सेना चाहती है कि वह पत्बर बने रहें लेकिन उनकी पावर जो है ओसीज करके ट्रांसपर करके सेना अपने पास ले लें जो सर्कार वहां नेड़य खुद ले कि इस दिन प्रधान मंतरी ने सपत लिए उन्होंने पहला काम किया था उन्होंने सार्ख देशों को बुलाया उसमें पाकिस्तान को भी बुलाया गया था और पाकिस्तान के प्रधान मंत्री उसमें आए जिस तरह से सांध पूर्बग माहौल में हम चाहते थे कि हमारे पडोसी के साथ हमारा संबन अच्छा बने और जितनी कोशिस अपने तरफ से हो रही थी की जा रही थे हमने ओ कोशिस की लेकिन उसके बावजूद भी एक सरकार क मना करने के बाद जिसकी चर्चा भी हमारे दोनों मेमान कर रहे थे सांध साथ कि हम पहले के हमारी एक बावजूद भी कोई पॉजटिव रस्पॉंस नहीं है तो अब हालात क्या है अब क्या किया जाएगा भारत सरकार की तरफ से इसे लिए बार बार पूचा जा रहा है कि क्या नरेंद्र मुदी जिस चीज का वो जिक्र करते रहे हैं लोग सबाचुनाव के वक्त भी कि पाकिस्तान गो खड़ा जवाब दिया जाएगा मुहतोर जवाब दिया जाएगा क्या वो वक्त है निश्चित तौर पे और उसका जवाब दिया भी जा रहा है अगर आप करना चाहता हूँ एक बार यहां ज्वाइंट पालिया मंट ने कह दिया है पहले भी बार बार करें कि जम्मू कस्मेर जो है भारत का अभी नंग है उस पर हम किसी तीसरे की मज़स्ता नहीं कर सकते हैं तो पाहिस्तान को सुभी जी एक बार उन्होंने कहने पे अगर आप द देश जो आज भूकों मरने की स्थिति में है वो देश कम से कम आप जसे नरेंद मोधी भारत देश के प्रधार मंत्री बने हैं तब से उनको आँख दिखाने की उनकी जुर्रत नहीं होनी चाहिए और ये बात पाकिस्तान के हुक्मरानों को अच्छे धंग से समझ लेने क् संझे जी हालाच जो हैं पाकिस्तान के वो किस तरीके के हैं सब के सामने हैं लेकिन अब भारत के पास क्या इस्थितिा हैं क्या परिस्ति वे भारत की तरफ से 21 तरीक का जवाब धिया जाना चाहिए क्या सिर्फ ये परियाप्त है कि हम सचे विस्तरीय बाचीत ऐसे बना कर दें दूसी तरफ से भी उनोंने आखना चुरू कर दिया कि हम न्यू यूजोक में नवाज शरीफ के साथ मुलाकात नहीं करने वाले यह नवाज शरीफ जो है मोद्डी से बात नहीं करेंगे इससे उनको कोई फर्क ने पड़ेगा माने ये वाश्पई जे ने भी बहुत बहुत पहल की थी बस लेकर गए थे पिछले 63 साल से यही चलता आ रहा है अगर हमने एक्षिन नहीं ली एक्षिन किस तरह से ली जाए वह बात की विश्य है तो यह ऐसा ही चलता रहेगा मेरी यह कि एक आक्रमन सो बचाव किनारे करता है और एक अपना अपनी एक धोस जबाता है अभी आप बोलेंगे कि हमारा इक्यास यह नहीं है कि हमने कभी जिन्दगी में आक्रमन किया ही नहीं है मैं मानता हूं कि हमने आक्रमन नहीं किया है इसका मतलब ऐसा है कि हम आगे भी आक्र होना चाहिए और नरेंद्र मोधी पाकिस्तान के इंदस चैरों से किस तरीके से बचने वाले हैं एक ब्रेक हम यहां पर ले रहे हैं तुरंत लटते हैं तो पाकिस्तान के दस-दस चेहरे सामने आ रहे हैं लगातार पाकिस्तान के तरफ से सीजवायर का उलंगन किया जा रहा है लेकिन आग भी भारत को दिखाये जा रही है जिसमें कहा गया है कि भारत नहीं चाहता है कि पाकिस्तान के साथ संबंद सुद्रे आखिर चाहता क्या ह पाकिस्तान इसे मसले हम चर्चा कर रहे हैं मैं बिड़ी वीशाओ सहाब आपके पास आनाशाया रहा हूं मान भी लिये जाए कि सेना नहीं चाहती है कि सुखिसे के कहा अगर सबसे जादा जा सकता है जिसे राजनिति गल्यारों में सबसे ज़्यादा चर्चा में किया जाता है वो कश्मीर है और वहां से ध्यान भटकाने के लिए इस तरीके के हालाग पैदा किये जा रहे है नहीं मैं ऐसा नहीं समझता हूँ पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान का दस चेहरा नहीं है पाकिस् इंडिया वो चेहरा है कीप टेंशन बिट्विन इंडिया और पाकिस्तान वो चेहरा है पाकिस्तान का अफगानिस्तान वाला बार्डर भी बुलेटाइल रहे इस वजह से यह है क्योंकि पाकिस्तान की आर्मी की अहमियत उनकी रोजी रोटी उनका अस्तित और उनका को यह कर सके है political leaders को कि अगर मैं नहीं हूँगा तो पाकिस्तान इंडिया तुमको खा जाएगा पहली बात दूसरी बात यह है कि अगर यह नवाज शरीफ नहीं चाहते हैं कि भारत और पाकिस्तान का रिष्टा सुधरे तो इसके माने यह है कि वो अपनी अपने अस्थित को क करते हैं क्योंकि अगर नहीं सुधरेगा बात पाकिस्तान का रिष्टा तो आर्मी हाबी रहेगी और politician का कुछ भी नहीं चलेगा दो बात तीसरी बात यह जितना कुछ हो रहा है पाकिस्तान के आर्मी का ड्रामा है आप तीन बातों पर गौर करिए पहली बात तो यह गौर करिए कि नवाज शरीफ के लड़की का ट्वीट वो कहती है कि हमारे अब्बु जान ने कहा है कि कोई भी खून खराबा नहीं होना चाहिए दूसरा पाकिस्तान की आर्मी ने नवाज शरीफ के बंगले के चारों तरफ आर्मी खड़ी कर दी है तीसरा पाकिस्तान की आर्मी का है नवाज शरीप को बताना चाहते हैं कि अगर तुम मेरी बात नहीं सुनोगे तो तुम कैसे इमरान खान को कादरी को कंट्रोल करोगे इसको तो मैं ही कंट्रोल कर सकता हूँ इसलिए उनको अपनी जगह बता दिया है थोड़े दिन बाद यह बीच में बातशीत हो पाकिस्तान की आर्मी इनको आपस करेगी अनवाज शरीप से पाकिस्तान की आर्मी कहेगी कि जो मैं कहता हूँ चुपके करते रहो ठीक है इसी बीच सुदर्शन नियूज के प्रदान संपादक सीरी सुद्ध चुर्चा में जुड़ रहे हैं सुरेच जी आप भी के पास चाहता हूँ मेरे साथ जो महमान यहां पर मौझूद है उनका भी यह कहना है कि पाकिस्तान के अंदर जो सरकार है और सेना है उनके बीच में समन्वे नहीं है और पाकिस्तानी सेना ही बिलकुल नहीं चाहती है कि भारत के बीच में संबंद सुद्र है आपको क्या लगता है कि क्या यही रंडीती है पाकिस्तान के अंदर? यहाँ उच्छा युक्त में उच्छा युक्त आकर यहाँ अगर ऐसे हरकत करता है तो भी पाकिस्तान ने की है। क्या दिखाने की कोशिश है? एक तरफ आप शांती चाहते हैं। पाकिस्तान ने धंकी दिए ऐसी कहनी की क्या ज़रत है? पाकिस्तान को भारत ने मिलना यह पाकिस्तान की ज़रत है। आंतराष्ट यह दवाओ पाकिस्तान की उपर भी था। वहाँ के मार्केट और वहाँ के लोगों की दे भारत चाहिए? भारत संबन चाहिए? भारत को धंकी यह शब्द तो बिल्कुल गलत है। बिल्कुल सवाल यही बनता है कि आखर यह रणीती किस तरीके की अपनाई जा रही है और क्या भारत और पाकिस्तान के बीच में जो संबंद बनाने की बात की जाती है वो इन हालातों में पूरे हो सकते हैं या सुधर सकते हैं लेकि बीडी मिश्रा साहब यह जो पाकिस्ता की तरफ से और साथी साथ अमेरिका का भी एक अस्तक्षेप इसके बीच में आया जिन्होंने कहा कि बीच में जो शांती वारता है यह होती रहनी चाहिए थी पाकिस्तान और भारत के बीच यह शांती वारता हो अमेरिका इसके हित में हैं लेकिन सवाल यह बनता है कि अमेरि पाकिस्तान के उपर हावी होता है तो उसके जो हित हैं उन पर कही ना कहीं अस्तक्षेप होगा देखे बड़ी सिंपल सी बात है अमेरिका और क्या कह सकता है कि अमेरिका यह कहेगा कि बिल्कुल ठीक है इंडिया बात नहीं कर रहा है तो बिल्कुल ठीक है अमेरिका तो हर पर कि बाचीत होनी चाहिए लेकिन आपका जो प्रस्ट कई बार आप उठा रहे हैं वह यह है कि भारत को क्या करना चाहिए जो हमारे नेरंदर मोधी जी ने किया है कि हुरियत नेताओं को बुला के और जो सेपरिटिस डीडर है इनको बुला के हाई कमिशनर ने बात किया है यह बात गलत है और इस पर जो उन्होंने कदम उठाया है सई कदम है पहली बात दूसरी बात यह है कि अगला कदम क्या उठाएंगे मैं यह समझता हूं कि अगला कदम नेरंदर मोधी जी इनके तरफ से क्या पहल होती है इनके तरफ से क्या रियक्शन होता है उस पर का वो लो इंटेंसिटी वारफेर है दूसरा जो स्लीपर से हैं इंडिया में बने हैं उनके लश्कर तयबा के जैसे मुहम्मद के ऐसी संस्थाओं के यह हैं यह दो में तरीके हैं मैं यह समझता हूँ कि पाकिस्तान को टैकल करने के लिए सबसे पहले अपनी आंतरिक शुरक् इस बात पर आश्वस्त हूँ कि इसक पर भी हमारी सरकार करेगी क्योंकि अगर उनका मनसूबा यह है कि वह एक्सपोर्ट करते रहें आतंकवाद हमारे हां तो हमारा मनसूबा यह होना चाहिए कि हम आतंकवाद को अपने हाँ सफल नहीं होने देंगे यह में चीज है और इ इंदुस्तान के जो रिष्टे हैं उन्हों सुधर हैं लेकिन उनको ऐसा नहीं होने देंगे पाकिस्तान टोड़े हमारा एंडमी नंबर वन है और हमको सतरक नहीं कि यहां पर जरूरत है लेकिन कदम अब भारत सरकार की तरफ से क्या कुछ उठाये जा सकते हैं और साथी सा सतरक्ता यहां पर नरेंद्र मोदी को क्या बरतने की जरूरत है और नरेंद्र मोदी कैसे निप्टेंगे पाकिस्तान की इन हरकतों से एक रिपोर्ट देख लेते हैं पाकिस्तान सरकार पर संकट के बादल संकट से बचने के लिए नवाज शरीफ ने क्या किया नवाज शरीफ की अरकत पर मोदी सरकार अब क्या करेगी मोदी का पाकिस्तान प्लैन क्या है पाकिस्तान विपक्षी पार्टियों का प्रधान मंत्री नवाज शरीफ के खिलाब प्रदर्शन करना और उन पर भर्ष्ट होने के आरोप लगाना उनसे स्तीफा मांगने के लिए पाकिस्तान में एक चुनावी माहौल बनाना ये सब बड़े सवाल बन गए हैं तहरीक इंसाफ नेता इंबरान खान और पाकिस्तान आवामी तखरीक नेता मौलाना ताहिर उलकादरी अपने लगभग 30,000 समर्थकों के साथ रेड जोन यानी वो इलाका जहां पाकिस्तान का सुप्रीम कोट, संसत भवन, प्रधान मंत्री और राष्टपती के ओफिस हैं इन सारी घटनाओं से लगने लगा है कि 15 महीने पुरानी नवाज शरीव सरकार के सामने ये संकट अब तक का सबसे बड़ा संकट है अपने उपर आए इन संकट के बादलों से बचने के लिए पाकिस्ताने प्रधान मंत्री ने कश्मीर मुद्दे की आड़ दी है कश्मीर के मुद्दे को सुलजाने के लिए पाक उच्चायुक्त को कश्मीरी अलगाववादियों से मिलने का प्लैन बनाया जो उनके लिए अपने उपर बन रहे संकट से बचाने के लिए एहम समझा जा रहा है लेकिन पाकिस्तान के उठाए गए इस कदम ने भारत सरकार को हैरान कर दिया है भारत बानता है कि पाकिस्तान के उच्चायुक्त का कश्मीरी नेताओं से मुलाकात करने का मतलब भारत के अंदुरूनी मामलों में दखल है इसी कारण विदेश मंत्राले ने 25 सकस्त को होने वाली उचायुक्तों की बैठक को रद करने का फैसला लिया भारत का एक अदम पाकिस्तान सरकार के लिए एक बड़ा जटके से कम नहीं है मोदी सरकार अपने पुडोसी देश पाकिस्तान के साथ रिष्टों को सुधारने के लिए कम भीर है इस कारण प्रधान मंत्री ने अपनी शपत ग्रहन समारों में नवाज शरीफ को बिलाया साथ इसाथ दोनों देशों के उच्चायुक्तों की बैठक करने का बड़ा फैसला लिया गया था लेकिन पाक अपनी नापाक हरकतों से बास नहीं आया और मोदी सरकार के बनने के बाद भी लगातार सीजफार का उलंगन करता रहा लेकिन पाकिस्तान के उच्चायुकत अब्दुलबासित ने तो आज प्रेस कांफरेंस में ये कहते हुए सब को चौका दिया कि भारत ने तो जुलाई से अब तक 57 बार सीजफार का उलंगन किया है लेकिन पाकिस्तान है कि बाज नहीं आ रहा है इन सब के बाद प्रदान मंत्री मोदी ने कश्मीर दौरे पर भारतिय सेना के जवानों का मनोबल बढ़ाया और पाकिस्तान को दो टुक कह दिया कि बड़ोसी देश में सीधा लड़ने की हिम्मत नहीं है प्रदान मंत्री की इन बातों से साफ हो गया है कि मोदी आ पाकिस्तान पर बड़ी कारवाई करने का मन बना चुके हैं सुधर्शन न्यूज के लिए मोहिश शर्मा की इपोर्ट तो नरेंदर मोदी आगे कारवाई पाकिस्तान के खिलाफ कर सकते हैं कारवाई की क्या की जाएगी क्या strategy लेकर आगे बढ़ेंगे यह महत्रपूंड सवाल है सुरेज जी आपके पास आना चाहता हूँ जो पाकिस्तान की तरफ से एक statements आ रही है या उनकी तरफ से जो एक frame कीचने की कोशिश की जा रही है उसमें जो बात निकल कर सामने आती है वो जो अभी रिपोर्ट में एक बात कही उस पर हमने ध्यान देना ज़रूरी है, हलाकि हमने उसका समाधान हमारे पास नहीं है, समझे यह है कि पाकिस्तान में एक हमेशा ही वहां की आर्मी का यह प्रयास होता है कि सत्ता उनके हाथ में कैसे रहे, और लोकतंत्रिक दलों का यह प सत्ता अने दिख आ जब बहुत जृदा आर्मी का हो जाता है, तो फिर लोगतंत्रिक दल आ जाते, अब आर्मी को फिलहाल सत्ता में आने का कुई बड़ा कारण नहीं दिख रा है, जो कि एक लोजिकल या मौरल उकारन बताते हैं कि फाइनली पाकिस्तान की रक्षा करना आर्मी का काम है और पाकिस्तान कीसे असरक्षित है ऐसा तो नहीं दिख रहा हैं, क्योंकि वहाँ पर लोग तांत्रिक सरकार आई है, स्टेबल सरकार आई है, अच्छे बहुमत से आई है, तो फिर आर्मी के पास एक महत्र कारण है कि भारत कुछ ऐसे हरकत करे, जिसको पाकिस्तान आर्मी ये कहे कि नरेंद्र मोदी दिली में बैठ गए हैं और अब भारत से बच्चदे के लिए पाकिस्तान की राजनेतिक जो नित्रु तो है लिडर्शिप ये परयाप नहीं है और इनके आपस में विवाद चल रहा है अब चलो हट जाओ हम यहाँ पर बैठते क्योंके वहाँ मोदी बैठा है और इस से बच्चने के लिए नवाज शरीफ या वहाँ का जो भी दयनिय लोकतंत्र है वहाँ का जो प्रदान मंतिर हर बार होता है वह हमेशा भारत के खिलाब पुछना कुछ करने की कोशिश करता है मतलब वहाँ आर्मी को भी सत्ता में आना है तो एंटी इंडिया कुछ करना है और वहाँ लोकतंत्रिक दलो को भी सत्ता में बने रहना है तो एंटी इंडिया कुछ करना है इन दोनों चीजों के लिए उनकी प्रतिकात्मक या शड़े अंतरात्मक भारत के खिलाब की पहल भारत क्यूं सहन करें? बिल्कुल यही सवाल बनता है संज़ जी आखिर भारत इसे टॉलरेट क्यूं करेगा? हम अगर अमेरिका के लिए से भी देखें, अमेरिका अपने हिट साथना चाता है पाकिस्तान के जरिए, वहाँ पर जो लोकतांत्रिक शक्तिया उन्हें कमजूर करने की कोशिश की जाती है, उन्हें उभारा जाता है, फिर सेना जो है वहाँ पर कभणा कर लेती है, लेकिन खा देने वाली अभी एक साल के खिलाप क्या-क्रान करना चाहिए लुटे काश्मीरा निकलना है सबसे अहम बात कि काश्मि Düegers चंट हमारे साथ यह बहुत बड़ा मुद्दा है जो हम अभी देख नहीं रहे बाठ tut यह से पाकिस्तान ज्यादा जनता हमारे साथ है हम राजदुत को वापस भेश सकते हैं यह इस तरह से अगर पॉइंट हम उनके साथ लेके जाते है एक बाद चीछ चलाते है एक बाद बात तो करते हैं कि हम यह भी करने जा रहे है पिछले सरतर साल में किसी निये किया नहीं है और यह ब्लूप्रिंट है उसके बाद भी अगर वो लेकिन मेरी माना मेरी एक राह है उसके बाद पाकिस्तान मानेगा क्योंकि जो डराता है न वो अंदर से बहुत पहले डरता है तो यह दिखाना ही चाहिए भी हमें ठीक है बिड़ी मिशा साब क्या विकल्प का सवाल उठता है क्या यह पूछा जा कि 57 बार इंडिया ने सीजफायर का वाइलेशन किया है लेकिन इन्होंने 57 बार जब सीजफायर का वाइलेशन हुआ हम हमेशा कहते हैं कि हमारे तीन आदमी जख्मी हुए कोई भी वाइलेशन होता है हमारे तीन हमारे दो सैनिक मारे गए एक सैनिक मारा गया 57 बार हमने हाई कमिशनर को बताने के लिए यह नवाज शरीफ नहीं दिया क्योंकि इसमें जो एंगिल है वो उनका डिमास्टेशन का एंगिल है वो यह नहीं चाहते हैं कि पाकिस्टान की कोई जनता है उसकी मुझे एक भी निउज पाकिस्तान के किसी भी मीडिया में निउज रिपोर्ट नहीं दिखी तो यह कैसे हो सकता है हमरे यहां तो बस गोली बारे भी चलती है जख्मी होना तो दूर की बात है तो भारत के सारे में च्छोटे मोटे मीडिया में वेबसाइटों में आ इस तरीके से अब तमाम लोग यहाँ पर जो मौझूद हैं वो कह रहे हैं कि सेना जो झो है वह भारत पाकिस्तान की जो सेना है वो नहीं चाहती है लेकिन सभाल है कि नवाज शरीफ ने प्र क्या किया है नवाज शरीफ क्या कुछ कर रहे हैं thinking का उत्तरधायत मैं कुछ बंता या कुछ ऐसा ही शब्द इस्तेमाल किया चौहन के साब ने तो मैं तो समस्ता हूँ जो इन्होंने विशेशन इस्तेमाल किया हो बिल्कुल सही है नवाज शरीप तो आज इतने वहां पर दबे हुए हैं कि आर्मी उनके घर तक दिमांस्टेशन लाके खड़ा कर दिया है और उनका कोई अस्तित तो नहीं है लेकिन हमारा जो ये कदम हुआ है और जो हमने कैंसिल किया है मीटिंग उसका जो संदेश गया है मैं समाझता हूँ काफी कारगर है और आने वाले दिनों में उसका ऐसा ऐसा नहीं होगा हमारे तरब से कि हम उससे कोई और कमजोर संदेश दे और हम यह करते रहेंगे तो मुझे लगता है कि वहां कि आर्मी समझेगी और दूसरी बात मैं काना चाहूंगा कि हमारे रक्षा मंत्री ने दो बार बार का और लाइन अफ कंट्रोल का आर्मी जनरल के साथ उन्होंने मुआयना किया है आज के पहले सरदार बलदेव सिंग से ले करके आज तक किसी डिफेंस मिनिस्टर ने एक महिने के अंदर दो बार नहीं नेक्षन किया था और उसका जो प्रदान मंत्री पहले दस साल में हम देख रहे थे मैं कहना तो नहीं चाहता था लेकिन मैं बताना चाहूंगा जब वहां के ग्रिह मंत्री आये थे और वो जा रहे थे दरगाहे शरीप पर तो उस पकत जो हमारे विदेश मंत्री थे वो गए थे दोनों की कल मैं बहुत केरफुली बॉडी लेंगविज चेक कर रहा था हमारे जो वहां हमारे जो विदेश मंत्री थे वो ऐसे खड़े थे और जो वहां के ग्रिह मंत्री थे मुझे बड़ा ताजुब हुआ कि अरे अपने देश में हम बिल्ली की तरह क्यों खड़े होते हैं अगर हम इस तरीके से खड़े होंगे तो जो मेसेज जाएगा वो मेसेज बहुत ही गलत जाएगा लेकिन आज का मेसेज करेक्ट गया है अगर देखिए जो पाकिस्तान में चल रहा है ना इस शिर्फ नवटंकी है कि आज जो है कि फला पाटी ने प्रण मंत्री आवास तक पहुंच गई है और सेना ने कहा एक नमें आगे नहीं बढ़ने दे यह सिर्फ नवटंकी है और लोगों के ध्यां को भटकाने की सिर्फ औ सबके आए और तीसरी ची इस अब को पता है कि वहां की सेना ड्राइविंग सीट पर खुद बैखना चाहती है और वहीं उसका जो प्रयास है वही आज का प्रयास है इससे जादा कुछ नहीं है और तीज और चौथी ची पाकिस्तान की हुक्मरान और पाकिस्तान की सेना को भाली भात पता है कि हिंदुस्तान के अब प्रधान मंत्री पत पर कोई ऐसा व्यक्ति नहीं बैठा है कि जो आपकी इन हर्कतों को नहीं समझ रहा है आज जो आप सर दस्तर दिखा रहे हैं एक रावन रूपी पाकिस्तान आप दिखा रहे हैं वो सही समय है कि उसकी नाभी प अपनी हरकतों से आप देखए गाए कि सीघटना के बाट पाकिस्तान अपनी हरकतों से आप पीछे जाता हुआ निजाराएगा इस तरह की सरकार कूशने की कि जा रहे हैं अभरत का फायदा नहीं था उसमें हाल बेहाल पाकिस्तान का फायदा था उसको पाकिस्तान अच्छे धंक से समझ रहा है और आज जो कूट नीती है जो राज नीती है मुझे लगता है सरकार से बेहतर कोई नहीं समझ रहा है आप देखिया आने वाले दिनों में निश्चित तोर पर इस रामर का सर्मनास होगा बिल्कुल सुरेजी एक बार टीडी मिश्रा जी से मैं बात करना चाहूंगा जी विश्रा जी हम हमेशा यह देखते कि बांगलादेश हो या पाकिस्तान हो दोनों में जब लोकतांत्रिक सरकार मुश्किल में आती है तो भारत सरकार डिफेंस में चले लाती है वो भा अभी इस नीती पर कब चलेंगे कि दुश्मन कमजोर है तो उस पर ज्यादा बड़ा हमला करो उसको खतम करो आप जो बात कह रहे हैं बिल्कुल सही कह रहे हैं और मैं इसके साथ आपका आपकी बात में इजाफा करते हुए मैं यह कहना चाहूंगा कि यह हमारी जो एक प्र किरार रखते हुए हमारे प्रोशियों में अच्छा व्यॉहार हो इसके करते हुए भी हमने कडाजवाब दिया है यह चेंज आफ चैप्टर है यह 67 मैं पहले प्रधानमती मैं तो आगे बढ़नी की बात करा रहा हूं मैं इसके आगे बढ़नी की बात करा हूं जरूरी नही आपको तो पता है आप आर्मी भी भी रहे कि इन सब चीजों के परे भी कई चीजों होती है उसको उसका भी क्यों ने आजमाया जाए बिल्कुल आप बिल्कुल सही कह रहे हैं उसमें मैं एक चीज यह कहना चाहता हूँ कि गुजराल साब के टाइम पर जितना आपका जितने प्रयास थे जो हमारे प्रयास होने चाहिए सब को निश्टनामूत कर दिया गया था और यह चीजें बीसों साल तीसों साल में बनती हैं मैं यह समस्ता हूँ कि शायद अब हमें वो विवेक है कि हम अपने देश को डिफेंड करने के लिए अपनी सुरक्षा के लिए हमारे के लिए जो भी कदम उठाने पड़ेंगे वह मुठाएंगे मेरे ख्याल से यह लाइन पर है बिल्कुल यह है और कोशिश यही रहेगी जिस तरह के से नरेंद्र मोदी नहीं यहां पर एक्शन लिया है वह और ज्यादा कठोरता से पाकिस्तान के खिलाफ अपना जो कदम है व अब क्या यह वक्त नहीं है कि अब हम भी अपना attitude कश्मीर की तरफ से चेंज करें कश्मीर के अंदर जिस तरीके से हमने अलग समविधान को धारा 370 को लेकर बहस होती रही है अब वो तमाम हालात बदलने चाहिए जिस तरीके से नरेंद्र मोदी लगातार कहते रहे हैं कि क अब तक हम डरेंगे हम विनम रहें लेकिन लोगों ने उसको डरपोक समझा है सिंग साब अभी बता रहे थे मैं उसको आगे खिचूंगा सोला माई को अगर आपने पाकिस्ता न्यू चैनल देखा होगा तो सभीन चैनल पे मोदी साब को तू तड़ाक से बात की जा रही थ दो नहीं दो एक बार पहल करके तो देखे पाकिस्तान के आप व्यक्ति एसे देश में वहां के उनके इसराइल कि दुश्मन देश का कोई व्यक्ति आखे या गाजा का कोई आखे या और भी कोई किसी भी 16-40 देश का व्यक्ति भी गाजा इज्राइल में आके गाजा के लोगों से बात कर सकता है सुरेश जी आपने बहुत ही अहम सवाल उठाया है मैं समचता हूँ कि आज के दिन में मैं इज्राइल को ये समचता हूँ कि वहाँ पर जो common man की spirit है अपने देश को defend करने के लिए वो दुनिया में सबसे अच्छी है और मैं आपको एक example बताना चाहता हूँ और ये example मुझे हमेशा याद आता है 1973 की जब वार हो रही थी वहाँ पर जब इस्राइल पर मिश्ट ने अटेक कर दिया था और surprise अटेक था तो एक उनका officer केंबरले में वहाँ staff college कर रहा था इंग्लेंड में वह officer चुके से अपनी वाइप से कहा class में उसको जब पता लगा कि हमारा uniform लाके तो हमको हेथरो एयरपोर्ट पर देतो और वहाँ पर एक chartered aircraft था जिसमें जितने यहूदी हैं इंग्लेंड में वह तेल अवीब जा रहे थ हैं civilian तो वह civilian तो अभी मुझे आपके बात को मैं आगे बढ़ाता हूं भारत के एक परिवार वहाँ पर रहता है और वह परिवार अभी इन football world cup के दोरान वह परिवार को विशेश ticket मिले थे क्योंकि football team इसराइल के football team में भारत का वह भारत वहंश्य परिवार भी था तो उस परिवार के बच्चे ने कहा कि मैं world cup में जाने के बज़ा है मैं देश के लिए सीमा पर जाऊंगा उसने world cup में जाने का अपना ticket cancel करवा के आर्मी की address पहन के वह गाजा के खिलाब चला गया क्योंकि वहां तो हर school में आर्मी education company है बिलकुल सुवेश जी वहां पर अगर कोई आदमी बाजार से सबजी लेके आ रहा है क्योंकि वहां standing army कम है बाकि territorial army है और उसको ये लगता है कि लिबनान के border पर हमारा rate जा रहा है तो सबजी cycle वहीं छोड़ता है और वो फोज के गाड़ी में बैटके border पर जाता है ये spirit मैं समझता ह कि आज के दिन में अब ये शुरू हो गई है दस साल में तो हम spirit ये देख रहे थे कि देशवासी corruption से इतने हतोत्सा हो गए थे कि उनके देश के बारे में कुछ नहीं यादा रहा था मैं समझता हूं कि ये spirit ऊपर करनी चाहिए लेकिन इसी के साथ बेलकुल ये राष्टरव कि आप इतने हिम्मती एक प्रोग्राइम करने वाले करते हैं मैं आपके माध्यम से अभी कहना चाहता हूं कि सबसे पहली priority हमारे जो sleeper से लेहाल रश्कर दाइबा जैसे मुहम्मत कहें politics को छोड़ करके vote bank को छोड़ करके उनको destroy करना पहली priority होनी चाहिए बिलकुल इसी बि सुरेज जी चर्चा कर रहे थे दूसरी आज भी जजबा हिंदुस्तान की जंता में और हिंदुस्तान की सेना में आज और पहले भी था अगर कमजोरी थी तो कहीं न कहीं राजनेताओं में था जो सत्ता धीस लोग थे उनके अंदर एक कमी थी आज वो कमी हमको लगता है निश्चित तोर पर पाकिस्तान के लिए प्रलेक का दावर है बिल्कुल संजय जी तारीफ होने चाहिए नरेंद्र बोधी किन कोशिशों की सवाली ने उटता है लेकिन लेकिन मैं चाहूंगा मैं वापस चाहूंगा मैं दरखास करूंगा कि अभी हम चर्चा किसलिए कर र करनी है कोई चीजा आपको दिख रही है कुछ चीजे आपको दिख रही है कुछ चीजे नेपत में उस सारी चीज़ों पर सरकार कि चाहता हूं सुरेज जी यह जो परिस्थितियां बनी है मैं अपने कॉमेंट में देता हूं सवाल के बजाए मैं पाकिस्तान तीशे में जब भी बात करता हूं तो मेरा आखरी पहला और बीच का भी एक ही कॉमेंट होता है कि पाकिस्तान के साथ जब भी बात हो तो हमारा कश्मीर जो उनके पास है जिसको गुलाम कश्मीर कहा जात पाकिस्तान खुद है ये बात अब पाकिस्तान के खानू में भारा सरकार की तरफ से डाल दी गई है बहुत बहुत शुक्रिया आप तब उत्माम महमानों का हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए इसके साथ हमारे इस खास पेशकर शमितना ही बाके खबरों के लिए के देखते रही है सुदार्शन निव्स जाहिए.